हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Game Of Trading में। तो चलिए आज एनालिसिस करते हैं कल क्या होने वाला है Bank Nifty और Nifty में। आज अगर देखें तो एक बहुत अच्छी जगह Bank Nifty ने होल्ड किया है अपने आप को और उसके बारे में बात करेंगे। और <clears throat> Nifty के बारे में आज फिन Nifty की एक्सपायरी थी और बहुत ही एक रेंज रेंज बाउंड हो गया था मार्केट, एक रेंज में उस समय बिता करके एक आध दो ट्रेड मिला था, वो भी कोई खास ट्रेड नहीं था। तो आज एकदम रेंज बाउंड हो गया था मार्केट। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। ये है वीकली चार्ट, ठीक है। Bank Nifty का वीकली चार्ट अगर देखें तो <clears throat> जो Bank Nifty ने एक जो ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करते हुए इसने एक सपोर्ट लिया था यहाँ पे, ठीक है। लगभग अगर देखें तो इसका रेंज जो है चौवालीस दो सौ इकतीस तक मार्केट ने टच करके ऊपर क्लोजिंग दी थी वीकली। आज मार्केट ने फिर उसी उसी को रिस्पेक्ट किया और वहीं पे आके मार्केट ने क्लोज कर दिया। तो इसको मार्केट टच कर रहा है वीकली पे, तो अभी तो वीक में काफ़ी दिन बचा, बचा हुआ है। तो एक चीज़ ये देख सकते हैं कि हमारा जो ये है, ये एरिया है, ये वाला, ये इस वीक का सपोर्ट होने वाला। अगर ये टूटता है तो मार्केट फिर जो है बहुत नीचे आने की संभावना, क्योंकि बीच में आपको कहीं सपोर्ट दिखेगा नहीं वीकली में। तो इसलिए ये वाला, ये जो ट्रेंड लाइन है, या तो फिर ये ट्रेंड लाइन या तो फिर ये ट्रेंड लाइन, दोनों को एक इसको वॉच करना होगा हम लोगों को और ये दोनों पे नज़र बना के रखना है कि मार्केट किस तरह बिहेव करता है, ठीक है। जैसे ये जो एक ट्रेंड लाइन है जो दो आ, दो जगह इसको मार्केट ने टच किया और एक ये बहुत, ये जो ट्रेंड लाइन है नीचे से आ रही है, ये लगभग मान के चलिए जुलाई से इसका जो है इसको मार्केट फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो जुलाई 2022 जुलाई से, ठीक है। तो एक तरह से ये जो ये ट्रेंड लाइन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको मार्केट जहां तक अगर इसको ब्रेक करता है तो डाउन ट्रेंड एक तरह से स्टार्ट हो जाएगा। अभी भी वीकली अगर देखें तो Bank Nifty मजबूत है जब तक कि इस ये जो है तिरालीस आठ सौ को तोड़ता नहीं है, ठीक है। तो अभी भी Bank Nifty अपने मजबूत रेंज में है, डबल टॉप बनाया है, लेकिन इसको ये चाहे तो रिवर्स कर सकता है मार्केट, ठीक है। और वन डे पे देखें, डे चार्ट पे देखें तो डे चार्ट पे भी वही दोनों जो ट्रेंड लाइन है वो इंपॉर्टेंट है। अगर इन दोनों को अगर इधर बीच देखें जुलाई से, जून जुलाई से, तो मार्केट जो है इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, जो कि इसका जो अगर माना जाए तो चौवालीस हज़ार को ये रिस्पेक्ट करना चाहिए, ठीक है। चौवालीस हज़ार को ये करना चाहिए, ठीक है। अगर इसको ये फॉलो करता है तो चौवालीस हज़ार दो सौ के आसपास से मार्केट को रिवर्स कर लेना चाहिए, ठीक है। नहीं तो बहुत होगा तो चौवालीस हज़ार तक मार्केट जाएगा, उससे नीचे मार्केट को नहीं जाना चाहिए। अगर उससे नीचे मार्केट जा रहा है तो यानी डाउन ट्रेंड मार्केट में स्टार्ट हो गया, ठीक है।
मार्केट ने एक चीज़ आप देखिए, कंटिन्यू जो है मार्केट जो है हम लोगों को एक, एक तरह से ट्वेंटी एम ए की, अच्छा ट्वेंटी एम ए नहीं लगा, हाँ देखिए मार्केट जो यहाँ पे ये हैमर बनता है, ठीक है, मार्केट ऊपर क्लोज होता है लेकिन इसके नीचे आकर के क्लोजिंग दे देता है, फिर इनसाइड कैंडल बनती है, फिर आज जो है मार्केट जो है एक रेंज बाउंड होकर के इसी, इसी रेंज में कई वीक से ये मार्केट जो है समय बिता रहा है। तो ये जो है ये रेंज जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो चुकी है। इस वीक में देखते हैं या तो इधर ब्रेकआउट करता है या तो इधर ब्रेकआउट करता है या इसी में क्लोज होता है। ये इंपॉर्टेंट देखने को होगा क्योंकि मार्केट जो इस समय है bank Nifty है बहुत ही अपने क्रिटिकल लेवल पे है, कह सकते हैं चौवालीस हज़ार से चौवालीस पाँच सौ के लेवल पे ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। इसका अगर हम 15 मिनट पे एनालिसिस करें इंट्राडे में, आज का मार्केट इतना घटिया था, इतना घटिया था कि क्या बताया जाए। फिर Nifty में तो एक दो ट्रेड मिले थे लेकिन और में तो एकदम ट्रेड लेने लायक नहीं, आप देख सकते हैं पूरा मार्केट रेंज बाउंड। एक अब इसमें क्या ही ट्रेड लिया जाए, एक कैंडल ऊपर जा रही है दूसरी नीचे जा रही है, zig zag zig zag zig zag बनाया हुआ है। इसमें ट्रेड लेने bank Nifty में तो आज एकदम ट्रेड लेने लायक नहीं था, जो नहीं लिया होगा अच्छा है, नहीं तो ज़्यादातर लोग लॉस में होंगे। फिर Nifty की एक्सपायरी थी, फिर Nifty में एक ट्रेड मिला था, नहीं दो ट्रेड मिले थे, एक तो एसएल हिट हो गया था, दो ट्रेड मिले थे अच्छे। तो ये इसका रेंज है। अगर हम यही मेन इसका जो सपोर्ट एरिया है ये ट्रेंड लाइन है, ठीक है। अब कल देखने लायक होगा ना, आप अगर इसको थोड़ा सा छोटा हम लोग करते हैं, अब मार्केट में ना कल देखने लायक होगा कि कल मार्केट ओपन कहाँ होता है, क्योंकि देखिए ये एक फिर से अपना ये ट्रेंड लाइन एक ये ड्रॉ कर रहा है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। सॉरी, मार्केट एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे इसने आज इंट्राडे में इसने दो, दो दिन के इंट्राडे में इसने फॉर्म किया हुआ है। तो ये भी एक देखने वाली बात आती है कि आज पूरा का पूरा दिन मार्केट जो इसी रेंज में बिता दिया, ठीक है। तो कल मार्केट की ओपनिंग क्या होती है, अगर ओपनिंग हम ऑप्शन चेन के हिसाब से देखें तो ऑप्शन चेन के हिसाब से अगर देखें तो पीसीआर तो निगेटिव है, यहाँ पे देख सकते हैं सबसे बड़ा ओपन इंटरेस्ट जो है ये खड़ा है दो लाख तीस हज़ार, ठीक है, दो लाख तीस हज़ार है, चौवालीस तीन सौ पे सपोर्ट है, ठीक है। अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो रेजिस्टेंस तगड़ा रेजिस्टेंस जो है हमारा पैंतालीस हज़ार है, ठीक है, जो पैंतालीस हज़ार है। और अगर इंट्राडे की बात करें तो इंट्राडे में हमारा रेजिस्टेंस है दो बहत्तर यानी चौवालीस पाँच सौ, ठीक है, चौवालीस पाँच सौ।
चौवालीस पाँच सौ ये दे रहा है इंट्राडे में हमारा। कल के दिन में अगर वहाँ सुबह अगर थोड़ा सा भी बिल्डअप होता है ओ आई, तो हमारा ये क्या होगा, ये होगा रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। और हमारा सपोर्ट क्या है, सपोर्ट हमारा है तीन सौ, सपोर्ट हमारा ये है, ठीक है। सपोर्ट बहुत मजबूत है, ठीक है, सपोर्ट इंपॉर्टेंट है। अगर ये सपोर्ट टूटता है तो बहुत बड़ा फॉल डाउन फॉल होने की संभावना है। अगर वीकली अगर हम चार्ट को देखते हुए, वीकली सॉरी, अगर ऑप्शन चेन में, अ, अगर ऑप्शन चेन के डेटा को अगर देखें तो सबसे बड़ा रेजिस्टेंस जो हमारा है खड़ा है वो हमारा ये है, ठीक है, ये है। लेकिन इंट्राडे में ये इंपॉर्टेंट लेवल है, ये वाला इंपॉर्टेंट लेवल है, इसे देखने लायक है कल के दिन में क्या होता है मार्केट में, क्योंकि पैंतालीस, अ, चौवालीस पाँच सौ जो है साइकोलॉजिकल भी रेजिस्टेंस है, ठीक है। और हमारा जो, अ, ये तिरा, अ, चौवालीस तीन सौ जो है ये बहुत बड़ा सपोर्ट है, क्योंकि ये ब्रेक होता है तो मार्केट ये ब्रेक होगा तो ये आपका जो है रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये, ये टूटता है तो ये हमारा चौवालीस हज़ार एक रेजिस्टेंस है। तो ये दो लेवल देखने लायक है। जैसे ये, ये टूटेगा, ठीक है, चौवालीस तीन सौ, तो एक तुरंत आपकी ट्रेंड लाइन कहाँ आ जा रही है, आ, ये इसके आसपास आएगी, हमको लग रहा है, चौवालीस दो सौ के आसपास, ठीक है, चौवालीस दो सौ, उसके बाद चौवालीस हज़ार। तो ये तीन लेवल है। अगर ब्रेकआउट होता है या ब्रेकडाउन होता है तो इस पे आप जो है ध्यान दे सकते हैं कि इस लेवल पे और इस लेवल पे, ठीक है। थोड़ा बहुत दस पॉइंट, दस पॉइंट, बीस पॉइंट, तीस पॉइंट इधर उधर हो सकता है, लेकिन ये लेवल्स इंपॉर्टेंट है। और ऊपर के अगर, अ, देखा जाए तो ये चौवालीस पाँच सौ इंपॉर्टेंट है, उसके बाद ये आपका चौवालीस लगभग सात सौ पचास, चौवालीस सात सौ पचास, उसके बाद सीधे सीधे पैंतालीस, ये इंपॉर्टेंट है। तो Bank Nifty में यही है, बाकी Nifty में देख लेते हैं। Nifty में वीकली भी, Nifty में भी वीकली वैसे ही फॉर्मेशन हो रहा है। <coughs> Nifty तो बुलिश है, इसका ये ट्रेंड लाइन है, लेकिन ये उतना मुझे सुटेबल लग नहीं रहा, क्योंकि ये एक बार यहाँ टच किया, एक बार यहाँ, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे इसने गया, लेकिन दूसरा कैंडल जो आ करके इसके ऊपर क्लोज कर दिया है और एक यहाँ सपोर्ट लिया है। अगर ये मान के चलिए कि Bank Nifty ने डबल टॉप फॉर्मेशन किया, इसने डबल टॉप नहीं किया, इसने जो है अपने हाई को इसने ब्रेक करके एक नया हाई बना करके, ये अगर इसको तोड़ता है तो एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है। तो ये हमारा इस, ये जो हमारा रेजिस्टेंस था, फिर ये सपोर्ट बन जाएगा, ठीक है। यहाँ से फिर एक इस लेवल पे जहां तक आकर के मार्केट को रुकना चाहिए, फिर इसके ऊपर जो है वीकली लेवल पे ये फॉर्मेशन हो सकता है, ठीक है। और बात करें हम अगर इसका सपोर्ट तो मान के चलिए कि सपोर्ट इसका क्या है, सपोर्ट अट्ठारह छः सौ, अट्ठारह छः सौ इसका सपोर्ट होगा, बड़ा सपोर्ट है अट्ठारह छः सौ, ठीक है। वीक अगर बहुत ये टूटेगा तो मतलब बहुत अच्छा फॉल देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये यहाँ पे रजिस्टर किया हुआ है मार्केट ने, फिर यहाँ पे एक बार सपोर्ट जरूर लेगा इसी को, तो ये टूटेगा तो फिर एक डाउनफॉल नीचे आएगा, क्योंकि अब मतलब इन दोनों के बीच में 900 का 900 पॉइंट, 900 पॉइंट मतलब Nifty का कम से कम अगर एक दिन में मैक्सिमम Nifty तीन सौ, ढाई तीन सौ पॉइंट ऊपर नीचे होता है मैक्सिमम, जिस दिन ज़्यादा डाउनफॉल होता है तो, नहीं तो डेढ़ सौ से दो सौ के रेंज में होता है इसका Nifty का। तो यहाँ तक आने में आप समझ सकते हैं दस से बारह दिन भी लग सकते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर ये टूटा तो जो इसका लोअर हाई है ये टूटा तो लोअर लो है, ये टूटा तो ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो पहला हमारा सपोर्ट क्या होगा, एक मिनट डे वाले पे आ जाते हैं, ठीक है। सबसे पहला हमारा सपोर्ट होगा एक ये लेवल, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। ये लेवल अगर टूटेगा तो फिर जो है हमें देखने को मिल जाएगा अट्ठारह सौ वाला, फिर हमें देखने को मिल जाएगा ये लेवल, ठीक है, ये ये अट्ठारह नहीं अट्ठारह आठ सौ का लेवल है, सॉरी, ये जो है अट्ठारह अट्ठारह आठ सौ का लेवल है, एक ये लेवल है, उसके बाद अट्ठारह आठ सौ का लेवल ये है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर इसको लोअर लो को इसको ब्रेक करता है तो ये यहाँ तक आने के बाद फिर इसको ब्रेक करता है तो एक नीचे फिर इसका सीधे के सीधे ये जो ट्रेंड लाइन है ये इसका इंपॉर्टेंट लेवल है, उसको टच करेगा। बाकी इस डाउन साइड में और नीचे तो जाना नहीं चाहिए, अगर जाता है तो फिर डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। वैसे पूरा इंटरनेशनल मार्केट बियरिश है इस समय, हर जगह से निगेटिव न्यूज़ मिल रही है, तो मार्केट में बुलिशनेस तो है नहीं, रेंज बाउंड होके थोड़ा थोड़ा मार्केट नीचे आ रहा है, ठीक है। तो थोड़ा संभल के काम करना पड़ेगा। पंद्रह मिनट पे कल ट्रेड कैसे करना है वो देख लेते हैं। तो आज मार्केट खुद एक बहुत ही एक रेंज पे खड़ा हुआ है, ये वाला रेंज, इसको अगर ब्रेक करता है या ऊपर इसको ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा मूव देखने को मिल जाएगा। नीचे अगर ब्रेक करता है इसको तो आप ये मान के चलिए उन्नीस दो सौ तक भी जा सकता है, उन्नीस दो सौ तक भी जा सकता है, ठीक है। तो ये, ये बहुत बड़ा ये इसका सपोर्ट है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगर ये टूटता है तो ठीक है, ये टूटता है तो ऊपर की बात करें तो ऊपर जो है ये एक तरह से ट्रेंड लाइन बना रहा है, ठीक है, इंट्राडे में एक ट्रेंड लाइन है, तो इस ट्रेंड लाइन को वॉच करिएगा। और फिर उसके बाद अगर इसको ब्रेक करता है तो ऊपर, ऊपर तो इसके लिए बहुत ऊपर तक जाने के लिए रास्ता है, यहाँ ये बीस हज़ार दो सौ को भी टच कर सकता है, लेकिन ये कल नहीं टच कर पाएगा। इंट्राडे में ये लेवल्स पाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो इंट्राडे में इस लेवल्स के बीच में जो है आप देख सकते हैं उन्नीस पाँच सौ, उन्नीस पाँच सौ से लेकर के उन्नीस सात सौ के बीच में मार्केट हो सकता है कि दो सौ के रेंज में मार्केट थोड़ा सा रेंज बाउंड हो। अगर इस दोनों के बीच में अगर मार्केट ओपन होता है, ठीक है, इसके और इसके बीच में, तो पीसीआर को देख के, पीसीआर और ओपन इंटरेस्ट, ओपन इंटरेस्ट को देख करके हम आ, हाई पर, हाई पर सेल करेंगे और सपोर्ट पर बाई करेंगे। ये हमारा जो है कल की स्ट्रेटजी रहेगी। और इसको ब्रेक करता है तो वन साइडेड मूव के लिए रेडी फिर हो जाएंगे। और अगर इसको दोनों ब्रेक मान के चलिए कि बारह बजे से पहले ब्रेक कर दे, तो बारह बजे से पहले अगर इस दोनों को लेवल को अगर ब्रेक कर दे तो एक अच्छा खासा मूव जो है हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। नहीं तो फिर आ, नीचे के साइड में तो बहुत अच्छा खासा मूव नहीं मिलेगा, लेकिन आपको ऊपर साइड में बहुत अच्छा मूव मिल सकता है, ठीक है। तो आज का एनालिसिस यही है, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।